बहुत दिन पहले से इस बात का कयास लगाया जा रहा था कि इस गठबंधन में बीएसपी की एंट्री हो सकती है और खुल करके उत्तर प्रदेश के कांग्रेस के प्रभारी ने भी इस बात की तस्दीक कर दी थी कि बिना बीएसपी के बीजेपी के खिलाफ लड़ना मुनासिब नहीं होगा। सवाल यह उठता है कि आज गठबंधन टलने की जो बात है उसके पीछे कांग्रेस की राजनीति इस ओर ही जाती है। इस बारे में हम चर्चा करेंगे क्योंकि हमने आपको बताया हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सुनील कौशिक। जी हां, सुनील कौशिक हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक और पत्रकार जी हां बिलाल सब्जवारी जी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सुनील कौशिक जी, आपका बहुत स्वागत है। हमारे साथ अरविंद जयतिलक जी हैं, आपका बहुत स्वागत है अरविंद जी। और साथ ही हमारे साथ अनुपम मिश्रा जी हैं, आपका भी बहुत स्वागत है। अनुपम जी, मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगा क्योंकि आप इस बात को लेकर के लगातार मुखर रहे हैं और आपके एक और साथी कासिम साहब वो बराबर इस बात को कहते थे कि कांग्रेस अब बीएसपी की तरफ देख रही है। आज की जो घटना है क्या वो इस बात की पुख्ता तस्दीक करती है? क्योंकि मेरे पास जो जानकारी है उसके हिसाब से 15 जनवरी को कांग्रेस और बीएसपी की मीटिंग होनी है और उसके बाद ही कांग्रेस अपने पत्ते खोलेगी। क्या आपको लगता है कि कांग्रेस अब बीएसपी के दरवाजे तक लगभग पहुंच चुकी है? 15 जनवरी को बहुत कुछ फैसला होना है और जाहिर तौर पर उसके बाद ही गठबंधन में Samajwadi Party के भविष्य को लेकर फैसला होना है।
अब पंकज जी देखिए, इसको राजनीतिक पार्टियों और राजनीतिक विश्लेषक और पत्रकारों से हट के आम आदमी भी आपको बता सकता है कि अगर आपको कांग्रेस से आ, अगर आपको भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला करना है उत्तर प्रदेश में, और कहते हैं कि दिल्ली का रास्ता लखनऊ होके जाता है, तो बेहतर यही होगा कि सारी जितने दल हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे आ जाए, वरना गठबंधन के कोई मायने नहीं है। मैं कई बार कह चुका हूं कि भाई mamata banerjee आपको उत्तर प्रदेश में, बिहार में, महाराष्ट्र में क्या मदद करेगी, लालू यादव आपको तमिलनाडु में क्या मदद करेंगे, स्टालिन आपको बिहार में क्या मदद करेंगे। इनमें से किसी का वोट कॉमन ही नहीं है, तो आप अपने अपने राज्य में लड़ सकते हैं। तो इसमें फिर गठबंधन वाली और ये इतने बड़े लंबे चौड़े 35 लोगों के गठबंधन का क्या मतलब है? तो गठबंधन का मतलब तो सिर्फ तब आता है जब आप कांग्रेस और बसपा साथ में आते हैं, क्योंकि कांग्रेस और भाजपा के अलावा इकलौती पार्टी जिसकी एक दर्जन राज्यों में 2% से 22% वोट है तो बहुजन समाज पार्टी है। आप वो आपसे वो आपसे गठबंधन करेगी तो उत्तर प्रदेश में भी करेगी, बिहार में भी करेगी, राजस्थान, एमपी, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, दिल्ली, पंजाब, कर्नाटक, तो वो कहाँ नहीं आपसे गठबंधन करेगी, हर जगह आपसे गठबंधन करेगी। तो ये गठबंधन तो गठबंधन समझ में आता है। बाकी तो मैं कई बार कह चुका हूँ कि साहब ममता का वोट भी है बंगाल से बाहर नहीं है, लालू का वोट बिहार से बाहर नहीं है, वो akhilesh yadav का वोट पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं है। तो कुल मिलाकर वो गठबंधन का मतलब क्या है? रही बात आज की मीटिंग की, तो साहब पिछली मीटिंग इनकी 10 मिनट में खारिज हो गई थी और आज की मीटिंग में भी आप देखें कि क्या इनको पहले से नहीं मालूम था कि मुकुल वासनिक बिजी हैं या फिर अविनाश पांडे बिजी हैं, क्या वो आधे घंटे पहले तो तय हुआ नहीं था? वो तो जब रामगोपाल के घर पे सारी पूरी टीम इकट्ठा हो गई तो उसके बाद आधे घंटे पहले सलमान खुर्शीद का फोन हो गया कि यार आना नहीं, आना नहीं। तो ये भी अच्छा, और उसको टाला जा रहा है आपको 15 जनवरी तक। 15 जनवरी को क्या है सबको मालूम, इस बार तो मुझको लगता है 26 जनवरी से ज्यादा इंतजार 15 जनवरी का है लोगों को। कि साहब वैसे भी 15 जनवरी को मायावती अपना जन्मदिन मनाती है और कुछ ना कुछ खास रहता है। इस बार कुछ ज्यादा खास नजर आ रहा है कि साहब गठबंधन के मायने सिर्फ उत्तर प्रदेश में हैं और सबको ये मालूम है कि सबको एक प्लेटफॉर्म पे आने से ही फायदा है। लेकिन जैसा कि मैं हजार बार कह चुका हूं कि akhilesh yadav बहुजन समाज पार्टी को दोबारा खड़े नहीं होना देना चाहते। वो 2022 में चुनाव हार के भी उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि उन्होंने बसपा को एक विधायक पे पहुंचा दिया। और उनकी सबसे बड़ी इच्छा है, मैं बार बार कहता हूं कि क्षेत्रीय पार्टियों के लिए लोकसभा चुनाव का कोई मतलब ही नहीं है। वो लोकसभा के कंधे से विधानसभा पर निशाना लगाते हैं। उनकी सबसे बड़ी कोशिश ये है कि 2027 में भी जो इलेक्शन हो, देखिए 35 साल बाद उत्तर प्रदेश में पहली बार डायरेक्ट इलेक्शन हुआ, तभी सपा ने इतना अच्छा परफॉर्म किया। तो चाहते हैं कि फिर डायरेक्ट इलेक्शन हो और इस बार Samajwadi Party और भाजपा के बीच में दोबारा लड़ाई हो, बसपा दोबारा खड़ी ना हो पाए, इसलिए वो बसपा को गठबंधन में आने से मना कर रहे हैं। Congress को समझ में आ रहा है कि उनको बसपा की जरूरत है। उनको मालूम है कि Congress से पहले भी दो लड़कों की जोड़ी पहली बार भी एक, एक बार गठबंधन करके देख चुकी है, उसका हश्र क्या हुआ था आपको मालूम है। तो वो जानते हैं कि उन्हें सपा से ज्यादा जरूरत बसपा की है, तो इसलिए वो बाकायदा उनको टाल रहे हैं और टालते टालते 15 तक ले जा रहे हैं कि Congress भी देखिए मायावती के बारे में कभी कोई बहुत श्योर नहीं हो पाता है। तो सोचते हैं कि भाई मायावती एक बार अपने पत्ते खोल दे, मायावती एक बार अपनी बात कर दें, उसके बाद ही एक बार मायावती की तरफ से हमको हाँ या ना हो जाए, उसके बाद हम सपा से बात करते हैं। तो पहली बार बुला के वापस कर दिया, दूसरी बार आने भी नहीं दिया। वो एक गालिब का शेर है कि साहब बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। पंकज भाई,
तो क्या वाकई बेआबरू होकर तेरे कूचे से निकले? सवाल ये है, क्योंकि ये ये भी पता है कि akhilesh yadav को इस बात का डर था, इस बात की चिंता सता रही थी, इसलिए akhilesh yadav ने मकर संक्रांति तक का अल्टीमेटम भी दे दिया था कि अगर मकर संक्रांति तक सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय नहीं हुआ तो Samajwadi Party अपने सीट्स का डिक्लेरेशन कर देगी। और जाहिर तौर पर akhilesh yadav को यह मालूम था कि कांग्रेस बसपा से बात कर रही है। बिलाल साहब, मैं आपके पास आना चाहूंगा, आपने लंबा समय कांग्रेस कवर किया है। क्या कांग्रेस बसपा के तरफ ज्यादा उम्मीद से देख रही है? क्या कांग्रेस बीएसपी के साथ जाने में अपना ज्यादा फायदा समझती है? और यही वजह है कि congress Samajwadi Party के साथ होने वाली आज मीटिंग को टाल गई है।
देखिए पंकज जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि कांग्रेस बसपा को उत्तर प्रदेश के अंदर गठबंधन में लेने के लिए बहुत ज्यादा एम्बिशियस है और वो इस तरह का रिफ्लेक्शन उत्तर प्रदेश के अंदर जो कांग्रेस यूनिट के कद्दावर नेता हैं वो समय-समय पर देते भी आए हैं। लेकिन, लेकिन एक मसला ये भी है कि कांग्रेस की जो प्रायोरिटी है वो ये है कि Samajwadi Party को भी वो अपने राइट हैंड पे रखे और बसपा को अपने लेफ्ट हैंड पे रखे और एक सेंटर मैकेनिज्म के रूप में काम करे। लेकिन जिस तरह से Samajwadi Party और, और Congress के बीच में एक, एक मौजूदा टेंशन देखी जा रही है और जिसके चलते ये दो मीटिंगें कैंसिल हुई, ये कहीं ना कहीं बताता है कि दोनों पार्टी अनकंफर्टेबल एक दूसरे से, हेजिटेशन है और उतनी ज्यादा वोकल नहीं है एक दूसरे के लिए जितनी होनी चाहिए। ये यकीनन बताता है कि कहीं ना कहीं समथिंग इज रॉन्ग, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। और Samajwadi Party जो एक बहुत ही पॉजिटिवली Congress की तरफ देख रही थी, अब उसके एटीट्यूड के अंदर और, और Congress के एटीट्यूड में Samajwadi Party के लिए एक, एक नेगेटिव फीलिंग एक दूसरे के लिए पैदा हुई है। यही वजह है कि ये मीटिंगें कंटिन्यूटली में कैंसिल हुई। ये बात फैक्ट है कि ये बात फैक्ट है, ये बात फैक्ट है कि कांग्रेस, कांग्रेस के अंदर एक ऐसी थिंकिंग मौजूद है जो इंटरनल प्रायोरिटी ये फील करती है कि बसपा को गठबंधन में होना चाहिए और भले ही हमें उसके लिए अंतिम मूवमेंट में समाजवादी को त्यागना पड़े।
नहीं, मीटिंग मी, मी, जी हाँ, बोले बोले आप, बोले जी।
ये एक ये फीलिंग है और ये एक थिंकिंग बहुत ही साइलेंटली कांग्रेस के अंदर काम कर रही है। अब ये देखना है कि ये, ये रूप किस तरह से आगे एग्जीक्यूट होता है ये मॉडल, लेकिन कांग्रेस के एट प्रेजेंट यही प्रायोरिटी कि दोनों आप साथ ही रहें, लेकिन अगर समाजवादी बसपा के आने पर वीटो करती है तब कांग्रेस की प्रायोरिटी बसपा ही रहेगी।
अच्छा, कांग्रेस की प्रायोरिटी बसपा ही रहेगी। लेकिन सुनील कौशिक साहब, मुझे जो जानकारी है उसमें यह है कि Samajwadi Party ने कांग्रेस से यह कहा कि पिछले चुनाव में आप एक सीट जीत पाए थे, चलिए अमेठी रायबरेली के लिए गो अहेड है, ये आपका ट्रेडिशनल सीट है। आप ये बताइए कि आप एक सीट जीत पाए हैं, आपका आने वाले चुनाव के लिए प्लान क्या है, रणनीति क्या है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और जाहिर तौर पर Samajwadi Party 60 सीट से ज्यादा लोकसभा क्षेत्र में चुनाव लड़ना चाहती थी, सीट पर चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन कांग्रेस ने एक मीटिंग की, दूसरी मीटिंग को से पहले ही मना कर दिया। क्या कांग्रेस सपा और बसपा में ऑप्शन वे कर रही है या दोनों को वाकई साथ लेकर चलना चाह रही है?
देखिए
कांग्रेस की मर्जी क्या है, सवाल यह है। क्योंकि एक बात यह भी सामने आ रही है कि कांग्रेस यह चाह रही है कि हम बसपा से बात कर लें और बसपा का भय दिखा करके Samajwadi Party से हम ज्यादा से ज्यादा सीटें एक्सट्रैक्ट कर लें।
देखो पंकज जी, ये तो तय हो गया इन दो मीटिंग में कि जो akhilesh yadav ये समझ रहे थे कि उत्तर प्रदेश में मैं बड़े भाई की भूमिका में रहूंगा, बड़ी पार्टी होने के नाते, वो कांग्रेस ने तो आईना दिखा दिया, मीटिंग कैंसिल करके और पिछली मीटिंग में कोई निर्णय न लेकर के। यदि Samajwadi Party के सारे बड़े पदाधिकारी एक जगह इकट्ठे होते हैं और उस मीटिंग कैंसिल Congress की तरफ से होती है, तो निश्चित तौर से ये समझिए कि Samajwadi Party ने उसको एक्सेप्ट करके ये कह लिया कि Congress की ही इसमें चलनी है, Congress की तरफ ही Samajwadi Party देख रही है। जो मध्य प्रदेश के चुनाव के दौरान जो आक्रामकता akhilesh yadav ने दिखाई थी और उत्तर प्रदेश के चुनाव में देख लेने की जो बात कही थी, वो स्पष्ट हो गया। दूसरा, मैं फिर कह रहा हूं, मिश्रा जी भी बैठे हुए हैं यहां, बहुजन समाज पार्टी की तरफ से एक फॉर्मूला गया है, उस पर Samajwadi Party मंथन करे न करे, निर्णय Samajwadi Party को लेना है। जितनी सीट पर Samajwadi Party लड़ेगी उतनी ही सीट पर बहुजन समाज पार्टी लड़ेगी, एक सीट भी ऊपर और नीचे नहीं होगी। और सीधा फॉर्मूला गया है कि 25 सीटों पर Samajwadi Party लड़े, 25 सीटों पर बहुजन समाज पार्टी लड़े, 15 से 20 सीटों पर Congress लड़े और बाद बाकी सीटों पर जो छोटे-छोटे दल हैं, जैसे राष्ट्रीय लोकदल है, चंद्रशेखर जी की पार्टी है और भी जो लोग सम्मिलित इसमें होंगे, उनको छोड़ दी जाए। ये बिल्कुल स्पष्ट संदेश है। अब इस पर akhilesh yadav मानते हैं कि नहीं मानते हैं, ये akhilesh yadav को तय करना है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सब लोग भी ये जानते हैं, Samajwadi Party के नेता भी इस बात को बड़ा सहर्ष ऑफ कैमरा स्वीकार करते हैं कि पिछले 6 महीने से 30 से 35 सीटों पर उनकी बड़ी गंभीरता से तैयारी चल रही है। ये 60 और 65 सीट का जो फॉर्मूला देकर के कूटनीतिक तरीके से राजनीतिक प्रेशर बनाने का Samajwadi Party ने प्रयास किया, वो असफल हुआ। आज आप देखिए कि बहुजन समाज पार्टी को ध्यान में रखते हुए, और मैंने अभी 2 दिन पहले भी अनुपम जी बैठे थे एक चैनल पे, मैंने कहा मैंने सम-, भाजपा के हाथ में दोनों हाथ में लड्डू हैं। यदि Samajwadi Party इंडिया गठबंधन में रह करके लड़ती है तो बहुजन समाज पार्टी को उसे समझना पड़ेगा। यह Samajwadi Party गठबंधन से निकलती है तो वोट कटुआ के रूप में Samajwadi Party का उपयोग होगा। तो अब भाजपा देख रही है बड़ा गंभीरता से कि होना क्या है, क्या जो फॉर्मूला बहुजन समाज पार्टी ने तय किया है उस पर Samajwadi Party सहमत होगी कि नहीं होगी, ये akhilesh yadav निर्णय करें। लेकिन निश्चित तौर से ये मैं फिर दोहरा रहा हूं इस बात को लेकर के कि जो Samajwadi Party के मुखिया लोकसभा चुनाव को देख करके ये कह, ये भूमिका बनाने का प्रयास कर रहे थे कि जो हम कहेंगे वो उत्तर प्रदेश में होगा, वो तो नहीं हो पाया। ये Congress ने बड़ा स्पष्ट संदेश दे दिया कि निर्णय यहां से होगा। और जो 15 जनवरी की बात है, 14 जनवरी का इसलिए उन्होंने बोला akhilesh yadav जी ने कि जन्मदिन से पहले जो तय हो गया वो ठीक है, नहीं तय हो पाया तो निश्चित तौर से जो बातें चल रही हैं वो ऐसा नहीं है कि Samajwadi Party के नेताओं के संपर्क में कुछ नेता नहीं होंगे, तमाम मीडिया के माध्यम से भी खबरें पहुंचती हैं। लेकिन 15 जनवरी को कोई ऐसी चीजें निकल करके आएंगी जहां निश्चित तौर से akhilesh yadav सोचने को मजबूर होंगे।
अरविंद जयतिलक जी, मैं आ रहा हूं आपके पास। अनुपम जी कुछ कहना चाह रहे हैं, आप कह लीजिए अनुपम जी।
पंकज जी, मैं सिर्फ सुनील भाई से एक सवाल पूछना चाह रहा था, क्योंकि सुनील भाई उसी इलाके से आते हैं और ये इनकी सपा पे बड़ी महीन नजर रहती है, परिवार को व्यक्तिगत रूप से जानते हैं। सुनील भाई, ऑप्शन क्या akhilesh yadav के पास? फर्ज कीजिए अगर Congress कहती है कि यार तुमको भी रहना है और बसपा को भी रहना है, नहीं रहते तो अकेले जाओ बाहर, तो उनके पास विकल्प क्या है?
नहीं, विकल्प कोई नहीं है मिश्रा जी। देखो 2027 की दोनों लोग तैयारी कर रहे हैं, बहुजन समाज पार्टी और Samajwadi Party. लोकसभा के चुनाव में इतना प्रेशर Samajwadi Party रखना चाह रही थी कि 2027 के चुनाव में फिर उनकी भूमिका अहम हो जाए। और यही मध्य प्रदेश के चुनाव के बाद दिख रहा था कि नहीं, निश्चित तौर से Samajwadi Party आक्रामक होगी।
मेरा मतलब है सपा के पास अकेले अकेले लड़ने का तो ऑप्शन नहीं है ना, अकेले लड़ेंगे तो साफ हो जाएंगे, पांच सीट नहीं आती।
अभी मैं नाम नहीं खोलूंगा तो फर्क क्या पड़ रहा है? Samajwadi Party पे कुछ खोने को नहीं है ना, 5 लोकसभा मेंबर हैं। और ये निश्चित तौर से Samajwadi Party भी समझ रही है कि सरकार भारतीय जनता पार्टी की बननी है, Congress की तो बननी नहीं। तो निश्चित तौर से जो कुछ चीजें हैं, जो आपने कहा कि बहुजन समाज पार्टी को खत्म करना चाहती है Samajwadi Party, और Congress नहीं चाहती इस बात को लेकर के, Congress भी यही चाहती है कि दोनों हाथों में मैं भी अपने लड्डू रखूं बीजेपी की तरह, कि यदि यहां से नहीं होता है तो क्या, और Samajwadi Party से क्या फायदा मिलेगा Congress को? पैन इंडिया पार्टी है बहुजन समाज पार्टी, किसी राज्य में 2%, 4%, 5% वोट है, जो आप बार बार कह रहे हैं कि दूसरे राजनीतिक दल का दूसरे राज्य में कोई अस्तित्व नहीं है वोटों का, है बहुजन समाज पार्टी का अस्तित्व। यदि बहुजन समाज पार्टी Congress के साथ खड़ी होगी तो मुझे लगता है कुछ सीटें, 30 से 35 सीटें ऐसी हैं पूरे देश में जहां, जहां दलित समाज ये निर्णय करेगा बहुजन समाज पार्टी के नेता पे कहने पर कहां वोट करना है। तो वो 35 सारी जो सीटें हैं उस पर मुझे लगता है कि Congress बड़ा गंभीरता से देख रही है, जो, जो उत्तर प्रदेश से बाहर की सीटें हैं।
नहीं, पर एक बड़ा सवाल ये उठता है इन सारे डेवलपमेंट से कि बड़ा भाई सबसे छोटा भाई हो गया। जो सोच रहा था कि मैं बड़ा भाई हूं, मैं सारे फैसले लूंगा और मेरे कहने पर सब कुछ होगा, वो तो बेचारा सबसे छोटा साबित हुआ। जो ये सोच रहे थे कि Congress को मेरा लाइन टो करना है, अब Congress पहले उनको नचा रही है और Congress उनको नचा रही है और खुद Congress बीएसपी के इशारे पे नाचने को तैयार है। मतलब जो कहीं सीन में नहीं था, वो सबसे बड़ा भाई बन गया, मायावती जी बड़ी बहन बन गई, और जो सीन में बड़े भाई के रूप में दिखाई पड़ रहे थे वो छोटे भाई बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। ये राजनीतिक उलटफेर को अरविंद जयतिलक जी आप देख कैसे रहे हैं? ये क्या हो रहा है? क्या आपको ये दिखाई पड़ रहा है कि आखिरकार कांग्रेस सपा के नब्ज को समझ चुकी है? कांग्रेस को यह समझ में आ चुका है कि मुस्लिम मतदाता मेरी ही तरफ आना चाहेंगे और इसलिए अगर हमने दलित मुस्लिम गठजोड़ बढ़िया बना लिया तो Samajwadi Party हमारी लाइन टो करने के लिए मजबूर होगी, और नहीं मजबूर होगी तो इस चुनाव में तीसरे मोर्चे के लिए कोई स्पेस नहीं है, इसलिए Samajwadi Party जाएगी कहां?
पंकज जी, जो पेड़ आंधियों में उखड़ जाते हैं वो ईंधन बन जाते हैं। इस चीज को Samajwadi Party भी समझ रही है और बसपा भी समझ रही है। Congress को समझना ही नहीं है यहाँ पर उत्तर प्रदेश में। देखिए, बैठक इसलिए भी टली कि कल जो है वर्चुअल बैठक इंडिया गठबंधन के भी होने जा रही है और ये कयास लगाया जा रहा है कि शायद नीतीश जी को जो है संयोजक बनाया जा सकता है। अगर ऐसा हुआ तो हो सकता है कि कुछ प्रतिक्रियाएं भी आ सकती है, चाहे mamata banerjee की हो, akhilesh yadav की हो, या नहीं भी आ सकती है, दोनों बातें हो सकती है। देखिए, akhilesh yadav को Congress जो है मैराथन दौड़ा रही है, उनको इतना जो है थका देगी, इतना थका देगी कि अंततः हुआ जो है घुटने के बल पर आ जाएंगे। akhilesh yadav चाहते हैं कि इंडिया ब्लॉक में हम बने भी रहें और ड्राइविंग सीट पर भी हम ही बैठे, लेकिन मुझे लगता है कि Congress जो है उनको रिप्लेस करना चाहती है। जैसा आप सभी पैनलिस्ट कह रहे हैं कि बसपा को जो है सामने फ्रंट पर लाना चाहती है और उसका एक, उसके पीछे अपना एक जो है पूरे भारत में एक संदेश भी है। लेकिन एक चीज और गौर करना होगा, यहाँ पे Congress पार्टी जो है उत्तर प्रदेश में जबरदस्त होमवर्क कर रही है। देखिए, अब 2019 के चुनाव को देखेंगे तो 10 जो सीटें बसपा जीती और 26 सीटों पर वह जो है रनर रही है। 38 सीटें लड़ी, उसमें 26 पर रनर रही और 10 सीटें जीती, यानी करीब जो है 75-80 फीसदी जो है उसका स्ट्राइक रेट रहा। Samajwadi Party जो है केवल 5 सीटें जीती और 19 पर रनर रही। अब बहुजन समाज पार्टी का सीधा सवाल यही है Congress के साथ कि रिकॉर्ड जब हमारा अच्छा है और सर्वाधिक सीटों पर हम ही जो है आगे रहे, तो ऐसी स्थिति में Samajwadi Party किस मुंह से जो है अधिक सीटों की मांग कर रही है। बसपा चाहती है कि किसी से तरह येन केन प्रकारेण हमारा Congress से समझौता हो जाए। जिस तरह उसका विधानसभा में सिर्फ एक सीट ब-, ब-, आया है, अब वो चाहती है कितना कम से कम मजबूत हो जाए कि 2027 में लड़ने के लायक बन जाए। तो ये जो मजबूरी जो है बसपा की भी है।
इसीलिए वह जो है कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस को आश्वासन दे रही है। और ये मान के चलिए कि अगर कांग्रेस और बसपा के बीच अगर बात बन जाती है तो ये 2027 का जो विधानसभा चुनाव होगा वह पूरी तरह से ये मिलकर के लड़ेंगे। दरअसल मालूम बसपा को भी चल गया है कि जो जिस तरह मुस्लिम मत कर्नाटक में, तेलंगाना में और बाकी राज्यों में जिस तरह कांग्रेस के तरफ शिफ्ट हुआ है, स्वाभाविक रूप से उत्तर प्रदेश में ऐसा होना जा रहा है, क्योंकि भाजपा के खिलाफ जो भी मुस्लिम मतदाता हैं, जो जानते हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि केंद्र में जो है अगर भाजपा को कोई लड़ाई देगा, शिकस्त देगा या कुछ बात बनती हुई नजर आएगी तो कांग्रेस पार्टी ही है। अब सवाल ये उठता है कि क्या akhilesh yadav जो है इस हद तक झुकने के लिए तैयार हो, हो जाएंगे? तो देखिए उनकी मजबूरी है। अगर कहीं बसपा और कांग्रेस मिल करके अगर साथ में गठबंधन कर लेते हैं, और स्वाभाविक रूप से कांग्रेस यह भी चाहती है कि उत्तर प्रदेश में इस बार हमारा कम से कम इतना सीट तो मिल जाए कि बूथ लेवल पर झंडा उठाने वाला हर जगह मौजूद हो, तो बसपा के साथ मिलकर के लड़ेगी तभी उसको जो है, अ, ज्यादा सीटें जो है लोकसभा में लड़ने के लिए मिलेगी। क्योंकि सपा तो वह जो है उसको प-, पहले से ही कह रही है कि नहीं आपको 8 सीट देंगे, 10 सीट देंगे, कांग्रेस ये मानने को तैयार नहीं है। अगर बसपा के साथ जाएगी तो स्वभावतः जो उसको सीटें अधिक मिलेगी। अब ऐसी स्थिति में जो 15 जनवरी की बात हो रही है, स्वाभाविक रूप से बहन जी जो है, आ, एक ब्लू बुक निकालती है, बहुत कुछ उसमें कहती है और ढेर सारी बातों को एड्रेस करती है अपने मतदाताओं को, हाशिए के लोगों को। तो उसके पीछे हो सकता है कि अगर बात बन जाएगी तो इसका खुलासा भी कर देगी और उस दिन खुलासा करने का मतलब कुछ और होगा। तो निसंदेह जो है उसी का इंतजार हो रहा है। और, अ, थोड़ा कल का भी जो, अ, बैठक होने जा रही है वर्चुअल, उस पर भी हम लोगों को नजर रखना होगा।